तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime Tak की कहानी के इस एपिसोड में। आज सैटरडे, शनिवार का दिन, कहानी रिकॉर्डेड होती है। हालांकि पिछले एक दो दिनों से बिना बताए हुए भी रिकॉर्डेड जा रही है, लेकिन आज ऑफिशियल आधिकारिक रूप से रिकॉर्डेड होती है। तो उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी। कल संडे है तो कल आप सभी संडे मनाएं, छुट्टी मनाएं। उम्मीद है कि हम लोगों के भी संडे ठीक ठाक गुजरे, कल कोई ऐसी बड़ी चीज़ ना हो। अब आज की कहानी पर आते हैं जिसकी फरमाइश आप में से बहुत सारे लोगों ने बहुत वक्त से कर रहे थे, पर उसकी बारी नहीं आई, लेकिन आज उसी कहानी की बारी आ गई। कहानी है सऊदी अरब के KING SHAH FAISAL की। जब भी सऊदी अरब का नाम आता है, KING SHAH FAISAL एक अलग मकाम रखते हैं, एक अलग हैसियत रही KING SHAH FAISAL की सऊदी अरब में। हिंदुस्तान के साथ भी बड़े अच्छे रिश्ते, दोस्ती, और सऊदी अरब में भी जो कुछ काम किया KING SHAH FAISAL ने, उसको लोग आज भी याद करते हैं। लेकिन एक राजा की, एक KING की, उसी के अगर महल में कत्ल हो जाए तो ये चीज़ भी चौंकाती है। और उस वक्त कातिल को लेके बहुत सारी बातें हुई, बहुत सारी शक और सवाल हुए, साजिश के पीछे तह में जाने की कोशिश की गई, और फिर उस कातिल को, जो कि सऊदी के KING ख़ानदान का ही था, सज़ा भी मिलती है। लेकिन उससे पहले वहाँ भी ये होता है कि उसका दिमागी, उसकी दिमागी हालत ठीक है नहीं है, उसके लिए पहले उसको माफ़ किया गया, कहा गया दिमागी हालत ठीक नहीं है, फिर डॉक्टरों की टीम ने जांच की, कहा नहीं ठीक है, और फिर उसे सज़ा हुई, उसका सर कलम किया गया। तो ये पूरी कहानी KING SHAH FAISAL की है। लेकिन KING SHAH FAISAL को की कहानी सुनाऊं उससे पहले एक वाक़या सिर्फ। 1974 में KING SHAH FAISAL पाकिस्तान के दौरे पर थे। तब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो। दौरे के दौरान ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो KING SHAH FAISAL को अपने साथ वहाँ के एक मशहूर मज़ार पर ले जाते हैं। KING SHAH FAISAL जब मज़ार पर पहुँचते हैं तो देखते हैं कि बहुत सारे लोग वहाँ पे चादर, रुपए, पैसे बेइंतहा चढ़ा रहे हैं। तो उन्हें देख के बड़ा अजीब लगता है। तो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से पूछते हैं कि ये क्या है? तो उन्होंने कहा ये बड़े पहुँचे हुए बाबा पीर का मज़ार है और लोग अपनी अकीदत से, लोग अपने उससे यहाँ पे उनके ऊपर ये पैसे वैसे चढ़ा रहे हैं। तो इस पर कहते हैं कि KING SHAH FAISAL मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि अगर ये पहुँचे हुए पीर बाबा की मज़ार है तो इस्लाम के इतिहास, इस्लाम की तारीख के हिसाब से सबसे पाक, सबसे जो पहुँचे हुए हैं उनकी मज़ार तो हमारे यहाँ सऊदी अरब में और हज़रत मोहम्मद की। तो कायदे से अगर मैं भी उसको इसी तरह छूट कर दूँ, दे दूँ, तो लोग तो वहाँ हीरे चांदी मोती पता नहीं क्या क्या चढ़ा के और उन मज़ारों को पूजना शुरू कर दें। तो ऐसे में तो मैं और सऊदी अरब बहुत पैसे कमा सकता है।
तो उन्होंने कहा कि ऐसा होना नहीं चाहिए। इसे एक लाइन में वो बहुत सारी चीज़ें बता गए और इससे पता चलता है कि KING SHAH FAISAL थे क्या। KING SHAH FAISAL बचपन से ही, बचपन में जब वो उनकी पैदाइश हुई, उनके जो वालिद जो उस वक्त KING थे सऊदी अरब के, शाह अब्दुल अजीज़, तो बचपन में ही माँ की मौत हो गई थी। उसके बाद पिता के ही छत्रछाया में पले बढ़े और बचपन से ही तेज़ होशियार, और इसी सलाहियत की वजह से सिर्फ 20 साल की उम्र में ही उनको एक सऊदी अरब में जगह है हिजाज़, वहाँ का गवर्नर बना दिया गया। और गवर्नर के तौर पे जिस तरीके से शाह फैसल ने उस वक्त काम किया, लोगों के बीच काफ़ी मशहूर हो गए और धीरे धीरे उनकी हुनर, उनकी सत्ता को चलाने की सलाहियत का लोग लोहा मानने लगे। और गवर्नर के तौर पे ही काम करते हुए उनकी इस कामयाबी को देखते हुए बाद में उनके वालिद अब्दुल अजीज़ जो शाह थे सऊदी अरब के, उन्होंने विदेश मंत्री बना दिया। और विदेश मंत्री के तौर पर 1954 में शायद शाह फैसल पहली बार हिंदुस्तान आए थे, तब जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री से उनसे मुलाकात हुई थी। और फिर विदेश मंत्री के तौर पर रहते हुए उन्होंने बहुत सारे काम किए और ये पता चल गया था, लग रहा था कि अब ये आगे सऊदी अरब के आने वाले टाइम में जो शाह फैसल ही इसके राजा होंगे। अपने कामकाज के दौरान उस वक्त सऊदी अरब में बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी, एजुकेशन, महिलाओं की एजुकेशन, मीडिया, उसको लेके बड़े पुराने ख्याल थे। KING SHAH FAISAL पहले वो शख्स थे जिन्होंने सऊदी अरब में टेलीविज़न स्टेशन का गठन किया और एक टीवी चैनल चालू करने का फैसला किया, बाकायदा टीवी स्टेशन बना। महिलाओं के एजुकेशन के लिए उन्होंने कहा कि पढ़ना ज़रूरी है अगर इस समाज को और सऊदी अरब को आगे बढ़ना है, तो महिलाओं की तालीम को लेके भी काम करना शुरू किया, जिस पर उस वक्त बड़ी आवाज़ भी उठी थी। सऊदी अरब में एयरपोर्ट बनाना, रेगिस्तान के बीच में सड़कें, हाईवे, ये सब कहते हैं कि असल में शुरुआत KING SHAH FAISAL के दौर में हुई, क्योंकि उनकी सोच अलग थी और हमेशा वो इंसाफ पसंद, किसी के साथ कोई जुल्म ना हो, इन चीज़ों का बड़ा ख्याल रखने का काम। तो लोगों के बीच में धीरे धीरे मशहूर भी हुए और काम इसी तरीके से करते रहे। लेकिन फिर इनके फादर जो अब्दुल अजीज़ हैं, 1953 में ही उनकी मौत हो जाती है और उनकी मौत के बाद शाह फैसल की जगह पे जो अगले सऊदी अरब के शाह बनते हैं वो थे शाह सऊद, शाह फैसल के भाई। तो सऊद के हाथों में अब सऊदी की हुकूमत थी और सऊद और शाह फैसल में बड़ा ज़मीन आसमान का फ़र्क था। शाह फैसल सऊदी अरब को आगे ले जाना, नए नए काम करना, जो पुरानी रूढ़िवादी सोच उसको बदलना, महिलाओं की तालीम, टीवी स्टेशन का गठन, जिसको लेके वहाँ पे कट्टर बहुत सारे लोग ख़िलाफ़ भी थे।
दुनिया भर के देशों को सऊदी अरब में बुलाकर वहाँ पे इन्वेस्ट करना, ये सारी चीज़ें, रिश्ते अच्छे बनाना, ये सब कुछ चल रहा था। लेकिन सऊद के हाथों में आने के बाद सऊदी अरब की हालत ख़राब होती गई, क्योंकि सऊद शाही ख़र्चा, जो शाही ख़जाना था उसका बेवजह इस्तेमाल करना, RIYADH के बाहर एक बहुत बड़ा पैलेस बनाना जिसके ऊपर बहुत बेइंतहा पैसा खर्च करना, इन सारी चीज़ों ने धीरे धीरे फिजूल खर्ची ने शाह सऊद की इस हरकत की वजह से रियाल की कीमत डॉलर के मुकाबले में गिरती गई, सऊदी अरब की फाइनेंशियल हालत ख़राब होती गई और बोझ बढ़ने लगा। ये सिर्फ इसलिए कि शाह सऊद के अपने शौक़ थे और इसको लेकर SHAH FAISAL और सऊद के बीच में फिर धीरे धीरे हालांकि रिश्ते भी ख़राब हो रहे थे। गवर्नर के साथ साथ हालांकि शाह सऊद जब शाह बने तो एक तरह से प्रधानमंत्री बना दिया था SHAH FAISAL को, और SHAH FAISAL एक वज़ीर आज़म प्राइम मिनिस्टर के तौर पे भी काम करना शुरू किया और धीरे धीरे वो अपना काम कर रहे। वहाँ पे एजुकेशन यूनिवर्सिटी का गठन, ये सारी चीज़ें हो रही थी। लेकिन बहुत सारी चीज़ों में SHAH FAISAL जो है वो कि इस काम में शाह सऊद आड़े आ रहे थे, इसलिए दोनों भाइयों में मनमुटाव शुरू हो गया और फिर उन्होंने प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफ़ा दे दिया, जिस पे बाद में उन्होंने अपने एक दूसरे भाई को प्रधानमंत्री बना दिया। लेकिन रॉयल फैमिली में SHAH FAISAL की इमेज अच्छी थी, इसलिए फिर दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनाया गया। बट ये सारी चीज़ें चलती रही और इसी बीच में फिर बात इख्तलाफ इतनी बढ़ी कि एक बार शाह सऊद यूरोप अपना इलाज कराने के लिए गए। जब वो इलाज कराने के लिए यूरोप गए तो उनके पीछे में SHAH FAISAL ने कैबिनेट की मीटिंग बुलाई और कैबिनेट की मीटिंग बुलाने के बाद जो उसमें बहुत सारे मिनिस्टर थे जो ज़्यादातर रॉयल फैमिली के थे, उनमें से बहुत सारे मंत्रियों को हटा दिया और आम लोगों में से उठाकर लोगों को मिनिस्टर बनाया। ये सऊदी में पहली बार ऐसा हुआ कि आम जो लोग हैं, सऊदी के अवाम हैं, उनमें से मिनिस्टर बनाया, जबकि शाही फैमिली के लोगों को बाहर किया गया। इस बात से शाह सऊद नाराज़, वो बाहर थे, लेकिन उन्होंने वहाँ से मैसेज भेजा कि मैं चूँकि अभी भी शहनशाह हूँ, मैं सऊदी का KING हूँ, और ये जो है ये अभी वली अहद है, मतलब अगले शाह होने का जो खिताब मिला था वो SHAH FAISAL को ही था, लेकिन जब तक शाह सऊद हैं वो राजा नहीं बन सकते थे। तो उन्होंने कहा भी मैं राजा हूँ, ये लीगल है, तो इसके ख़िलाफ़ एक्शन होना चाहिए। लेकिन रॉयल फैमिली का सपोर्ट था SHAH FAISAL के साथ, तो रॉयल फैमिली ने SHAH FAISAL के इस फैसले को भी कबूल कर लिया। इसके बाद शाह सऊद वापस आते हैं, दोनों भाइयों में अनबन होती है, फिर वो मिस्र चले जाते हैं और मिस्र में जाकर वो रेडियो पे SHAH FAISAL के ख़िलाफ़ बोलना शुरू कर देते हैं। इससे SHAH FAISAL और उनको तब तक बेदखल करके सऊदी के नए शाह बन जाते हैं। और सऊदी के नए शाह बनने के बाद पहला हुक्म ये देते हैं कि शाह सऊद की जो नागरिकता है सऊदी अरब की, वो खारिज कर देते हैं। तो वो मिस्र में पहुंचने के बाद रेडियो पे अब SHAH FAISAL के ख़िलाफ़ बोलना शुरू करते हैं, लेकिन अब उनको एक तरह से देश बदर कर दिया गया और अब SHAH FAISAL पूरी तरीके से 1964 में सऊदी अरब के राजा बन जाते हैं।
शाह बनने के बाद जो इनका अधूरा काम था, ये सारे वो अपने काम कर रहे थे। और सऊदी अरब कहते हैं कि SAUDIA FAISAL के टाइम में ही सबसे ज़्यादा तरक्की के रास्ते पे बढ़ा और बहुत सारे ऐसे फैसले लिए जिससे सऊदी की माली हालत भी ठीक हुई। इसी दौरान में 1973 में आपको याद होगा जब वो अरब और इजराइल जंग छिड़ी थी, तब 1973 में अरब इजराइल जंग में अमेरिका इजराइल का साथ दे रहा था और इस बात से नाराज़ SAUDIA FAISAL ने अमेरिका के साथ जो शाह सऊद ने पहले तेल और बाकी चीज़ों का वो सब कुछ किया था समझौता, वो रद्द कर दिया और सऊदी अरब को तेल की सप्लाई रोक दी। जब तेल की सप्लाई रोकी सऊदी अरब ने अमेरिका की, तो अमेरिका ने धमकी दी थी सऊदी अरब पे उस वक्त हमला करने की जब इजराइल और अरब एक साथ मिलकर लड़ रहे थे। तब SAUDIA FAISAL ने ये अमेरिका को कहा था कि हम जंग से नहीं डरेंगे, हम वो लोग हैं जो रेगिस्तान में पानी और खजूर के ऊपर भी ज़िंदा रह सकते हैं, तो इसलिए लेकिन आप तेल के बिना नहीं रह सकते। तो अमेरिका के साथ ये स्टैंड उस वक्त था SAUDIA FAISAL का। खैर वो जंग ख़त्म होती है, उसके बाद फिर बाद में धीरे धीरे अमेरिका के साथ वो रिश्ते शुरू होते हैं, वो अलग चीज़ है। लेकिन इस दौरान में अब SAUDIA FAISAL एक तरफा हुकूमत उनकी एकदम सऊदी अरब में, और वो जो जो अपना कुछ चाहते थे, जैसा चाहते थे, वो सब कुछ हो रहा था और सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। तभी तारीख आती है 1975, 25 मार्च 1975। SAUDIA FAISAL RIYADH में अपने शाही महल में वो दरबार लगाया करते थे और आम लोगों की फरियाद भी सुनते और वहीं पे फैसला भी करते, और ये उन्होंने अपने वालिद से सीखा था। तो ऐसे ही 25 मार्च 1975 को RIYADH में दिन का वक्त था, SAUDIA FAISAL अपने महल में थे और लोगों से मिलना था, और उसी में आ, कुछ लोग जो बाहर से आए हुए थे, ख़ास कतर से, तो उसकी एक डेलीगेशन आई हुई थी हाई लेवल, उनसे भी मिलना था। तो ये सारी मुलाकात होनी थी। 25 मार्च 1975 की तारीख थी। SAUDIA FAISAL दरबार में आते हैं, कुछ लोगों से सुनते हैं और उसके बाद वो आगे बढ़ते हैं कतर के डेलीगेशन से मिलने के लिए। उस डेलीगेशन के पीछे में ही उनका अपना एक भतीजा खड़ा हुआ था और उस भतीजे का भी नाम था फैसल, प्रिंस फैसल। और प्रिंस फैसल जब वहाँ पे दरबार में आया तो आमतौर पे रॉयल फैमिली के बहुत सारे लोग ऐसे होते थे जो दरबार में होते थे, इसमें कोई हैरत की बात नहीं थी। कुछ ही दिन पहले अमेरिका से लौटा था, दरबार में आता है, कतर के डेलीगेशन के साथ अचानक SAUDIA FAISAL की नज़र अपने भतीजे प्रिंस फैसल पे पड़ती है, जो उनके सौतेले भाई का बेटा था।
तो उसको देखते ही वो मुस्कुरा के आगे बढ़ते हैं और SAUDI ROYAL FAMILY में एक रिवाज है कि जब बड़े होते हैं तो वो जो उनको और जो राजा है उसको इज़्ज़त देने के लिए उसकी पेशानी को चूमते हैं। तो उसको देख के वो आगे बढ़े, अपना पेशानी आगे की तरफ झुकाया ताकि वो बोसा ले सके, चूम सके। लेकिन इस दौरान में प्रिंस फैसल अचानक अपने जेब से एक पिस्टल निकालता है और एक के बाद एक तीन गोली चला देता है। पहली गोली चेहरे पे लगती है, दूसरी गोली कान के पास लगती है, तीसरी गोली मिसफायर होती है। गोली लगते ही शाह फैसल ज़मीन पे गिर पड़ते हैं। तब तक उनके जो रॉयल गार्ड थे वो आगे आते हैं। उनमें से एक मंत्री अचानक तब चिल्लाता है कि प्रिंस फैसल को मारो मत, मारो मत, जिंदा पकड़ो। उसके बाद उसे जिंदा पकड़ा जाता है। शाह फैसल को फ़ौरन हॉस्पिटल ले जाया जाता है। डॉक्टर पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ देर के बाद उनकी मौत हो जाती है। पहली गोली ने ही काम कर दिया था। शाह फैसल की मौत के बाद अब ये बात हर तरफ फैल जाती है और प्रिंस फैसल ने क्यों मारा, अब ये सवाल सबसे बड़ा था। अब वहाँ की जो रॉयल फैमिली है, रॉयल गार्ड है, वो प्रिंस फैसल से पूछताछ करती है। पूछताछ करने के बाद पहली जो चीज़ होती है वो बड़ी हैरान करने वाली थी कि प्रिंस फैसल से पूछताछ करने के बाद ये राय बनती है कि इसका दिमागी हालत इसकी ठीक नहीं है, इसलिए इसको माफ़ कर दिया जाए। SAUDI ROYAL FAMILY में एक कानून है कि अगर किसी की दिमागी हालत ठीक नहीं है तो उसके ऊपर मुकदमा नहीं चल सकता, उसको सज़ा नहीं दी जा सकती। जैसे अपने यहाँ फांसी को लेकर मैंने आपको बताया था कि अगर दिमागी रूप से वो फिट नहीं है तो उसकी फांसी नहीं हो सकती। तो सऊदी में भी ये है कि सिर्फ एक ऐसा एक क्लाउज़ है कि अगर कोई शख्स जिसका ये साबित करते हैं कि आप दिमागी रूप से फिट नहीं है तो उसके ऊपर ना मुकदमा चलेगा ना उसे सज़ा मिलेगी। तो प्रिंस फैसल के साथ यही हुआ। पहली रिपोर्ट आई और इस रिपोर्ट में कहा गया कि यह अनफिट है, दिमागी रूप से फिट नहीं है, इसलिए इसको सज़ा नहीं दी जा सकती। लेकिन कुछ लोग रॉयल फैमिली के ही वो ये मानने को तैयार नहीं थे। इसके बाद बाकायदा एक मेडिकल बोर्ड बैठी। मेडिकल बोर्ड ने प्रिंस फैसल को पूरा एग्जामिन किया। एग्जामिन करने के बाद ये पाया कि ये मेंटली फिट है और उसकी एक वजह बताई कि जब महल के अंदर इसने गोली चलाई तो पहली गोली इसने जो चलाई उसे मालूम था कहाँ पे चलानी है, दूसरी गोली भी उसने सही निशाने पे चलाई थी, तीसरी गोली में चूँकि गार्ड आ रहे थे तो थोड़ा सा उसका बैलेंस गड़बड़ा गया, लेकिन उसके बाद गोली चलाने के बाद वो आराम से एकदम खड़ा हो गया और ये सब कुछ ऐसा था जैसे प्लान के साथ किया गया था, पूरे प्लान के साथ। ये चीज़ें, उसकी बाकी पास्ट की चीज़ें, इन सारी चीज़ों को जब देखा गया तो फिर मेडिकल बोर्ड और डॉक्टरों की टीम ने अपनी एग्जामिन के बाद रिपोर्ट दी और कहा कि ये दिमागी रूप से बिल्कुल फिट है और इस पर मुकदमा चलाया जा सकता है। अब इसके बाद उस पर मुकदमा चलता है। 25 मार्च को यह कत्ल हुआ था। अप्रैल, मई, जून, जून का आधा महीना तक लगभग मुकदमा चलता है। सारी इंक्वायरी होती है, रॉयल गार्ड और बाकी देश विदेश सारे जो साजिश है उसको समझने की कोशिश करती है।
और आखिर में वहाँ की अदालत ये मानती है कि प्रिंस फैसल गुनहगार है, कातिल है, और सऊदी अरब में जान के बदले जान की का कानून है लेने का, ये बहुत पहले से चला रहा है। तो जब ये साबित हो गया कि यह कातिल है, गुनहगार है, दिमागी रूप से फिट है, तो इसके बाद वहाँ की अदालत ने प्रिंस फैसल को मौत की सज़ा सुनाई। 18 जून को प्रिंस फैसल को मौत की सज़ा देने का बाकायदा 18 जून को ही यह फैसला हुआ कि इसको मौत की सज़ा दी जाएगी। और 18 जून की दोपहर को बाकायदा पूरे RIYADH में लाउड स्पीकर पे ऐलान किया गया कि शाह फैसल के कत्ल के इल्ज़ाम में प्रिंस फैसल को मौत की सज़ा दी गई है, जिस पे शाही जो फैमिली है, शाह फैसल के बाद उनके भाई शाह खालिद सऊदी के KING बने, और KING के पास ये राइट है कि वो या तो माफ़ी दे दे या फिर न दे, और वो आखिरी माना जाता है। तो KING खालिद ने भी अदालत के इस फैसले को माना और प्रिंस फैसल की मौत की सज़ा को कहा कि बरकरार रहेगा। दिन में करीब 11-12 बजे के आसपास से लाउड स्पीकर पे लोगों को ऐलान करना शुरू किया गया पूरे RIYADH में। बताया गया कि इस इस तरीके से शाह फैसल के कत्ल के लिए प्रिंस फैसल को ज़िम्मेदार गुनहगार माना गया है और आज ही उसे मौत की सज़ा दी जाएगी। इसके बाद प्रिंस फैसल को शाम करीब साढ़े चार बजे RIYADH में एक गवर्नर पैलेस के करीब एक सेंट्रल मॉस्क है बहुत बड़ा, उसी के पास साढ़े चार बजे सज़ाए मौत देने का फैसला हुआ वहीं पे, और लोगों से कहा गया कि आप बड़ी तादाद में आए। करीब दस हज़ार आम लोग उस जगह पे पहुँचे जो पैलेस है गवर्नर का, उसके करीब। और शाम के ठीक साढ़े चार बजे एक जिसका हत्था जो है वो सोने का था, उसे एक तलवार के साथ एक गार्ड ने बाकायदा वहाँ जो सर कलम किया जाता है, सर कलम करने की सज़ा है, वो लकड़ी का एक वो बाकायदा एक बनाया जाता है, एक प्लेटफॉर्म टाइप, वहाँ पे उस पर गर्दन रखा जाता, हाथ दोनों पीछे बांध दिए जाते हैं, दोनों हाथ बांधे गए, सफ़ेद रंग का कपड़ा पहने हुआ था उस दिन प्रिंस फैसल। बत्तीस साल की उम्र थी टोटल। और कहते हैं कि बिल्कुल काम और कोई ऐसा चेहरे से कुछ ऐसा भी नहीं लग रहा था कि उसको पछतावा या क्या है। और शाही फैमिली का सिर्फ एक शख्स इस मौत को देखने के लिए वहाँ पहुँचा था, जो प्रिंस फैसल के ही भाई थे। तो इसके बाद ठीक साढ़े चार बजे दस हज़ार के करीब लोगों की मौजूदगी में जो सज़ा देने के लिए गार्ड था वो आता है, तलवार से एक वार करता और एक ही वार में वो गर्दन अलग हो जाता है। कहते हैं उस गर्दन को जो कट गया था उसके बाद उठाकर उसके सर को वापस उसी लकड़ी के तख्ते पर रखा जाता है, एक घंटे तक छोड़ दिया जाता है, लोग देखते हैं। और उसके बाद एम्बुलेंस पहले से ही मौजूद था, फिर एम्बुलेंस में उस सर कटे हुए और धड़ बाकी को जोड़ के एक साथ एम्बुलेंस में रखा जाता है और उसके बाद ले जाकर दफना दिया जाता है। तो शाह फैसल के कत्ल के <clears throat> का बदला इस तरीके से पूरा होता है। लेकिन अब सबसे असली सवाल अब भी बाकी था कि प्रिंस फैसल ने अपने चाचा को मारा क्यों? <clears throat> प्रिंस फैसल एक पढ़ा लिखा, पॉलिटिकल साइंस में ग्रेजुएट, अमेरिका में उसने पढ़ाई की और अमेरिका की दो अलग अलग यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की। उसके बाद वो सऊदी अरब लौटता है, सऊदी अरब में एक यूनिवर्सिटी में बाकायदा वो पढ़ाता है। तो फिर उसने क्यों किया? पूरी जांच की गई, दो तीन चीज़ें इसमें सामने आई। पहली ये कि जब अमेरिका में प्रिंस फैसल था, रह रहा था, तब उसे एक बार ड्रग्स के साथ, एलएसडी ड्रग्स के साथ पकड़ा गया था। एक साल उसको रिहैब सेंटर में रखने की बात कही गई, लेकिन बाद में वो चार्ज वापस ले लिया गया। लेकिन ड्रग्स, अल्कोहल <clears throat> इसको लेके उसके खिलाफ हमेशा इल्ज़ाम लगते रहे। शाह फैसल जब अपने टेन्योर में उन्होंने सऊदी को आगे ले जाने के लिए ये किया था एक काम, जो शाह सऊद उनके भाई ने उस वक्त फिजूल खर्ची कर रहे थे, रॉयल फैमिली के लोगों का खर्चा खर्चे में कटौती कर दी थी। हर एक का वहाँ जो रॉयल फैमिली के जितने भी होते हैं प्रिंस और ये सारे लोग, इन सब का मंथली पैसा बंधा होता है। तो कहते हैं उसमें बहुत ज़्यादा कटौती कर दी थी शाह फैसल ने कि ये फिजूल खर्ची है। इससे बहुत सारे रॉयल फैमिली के लोग नाराज़ थे, उनमें से एक प्रिंस फैसल भी था। नंबर दो, प्रिंस फैसल जब वापस पहुंचता है अमेरिका से, उससे पहले वो ईस्ट जर्मनी गया, बैरूत में भी रहा, और यहाँ आने के बाद उसका पासपोर्ट जो है रॉयल फैमिली रख लेती है। उसको कई बार बाहर जाना था, लेकिन रॉयल फैमिली उसको पासपोर्ट इशू नहीं करती। और ये शायद शाह फैसल के वजह से था कि उसको कहा गया था कि ये बाहर ड्रग्स के लिए, अल्कोहल के लिए जाता है, तो इसके बाहर जाने पे भी रोक लगा दो। तो पासपोर्ट ना मिलने और सऊदी अरब से बाहर ना जाने की भी एक खुंदक, एक गुस्सा था प्रिंस फैसल में। दो चीज़ें थी। तीसरी चीज़ कहते हैं कि जिस <clears throat> दौरान शाह सऊद जब थे, KING के शाह और शाह फैसल उस वक्त प्रधानमंत्री, तो जब तख्ता पलट हुआ था, शाह सऊद को हटाकर शाह फैसल शाह बने थे सऊदी के, उसी हफ्ते शाह सऊद की बेटी से प्रिंस फैसल की शादी होनी थी, लेकिन इस तख्ता पलट की वजह से वो शादी टल गई। तो कहते हैं कि प्रिंस फैसल इसको लेके भी नाराज़ था।
कुछ और रिपोर्ट आई, उसमें यह कहा गया कि चूँकि अमेरिका को तेल रोकने की और शाह फैसल ने धमकी दी थी, अमेरिका के साथ उस वक्त रिश्ते अच्छे नहीं थे, इसराइल के साथ ऑलरेडी जंग हो चुका था। जब ये यूएस में था प्रिंस फैसल तो अमेरिका के काफ़ी नज़दीक था और ये चाहता था कि अमेरिका और इसराइल के साथ सऊदी अरब के रिश्ते अच्छे बने, और इसके लिए वहाँ की एजेंसी CIA और मोसाद ये दोनों प्रिंस फैसल का इस्तेमाल कर रही थी। तो एक साजिश की बू ये भी आती है कि शाह फैसल के कत्ल के पीछे CIA या मोसाद का जॉइंट ऑपरेशन था और उसका मोहरा बना प्रिंस फैसल, लेकिन ये कभी प्रूफ नहीं हो पाया। ये सारी चीज़ें अलग अलग आईं और रीज़न के तौर पर एक और चीज़ जो सबसे अहम आई वो ये कि प्रिंस फैसल की माँ ने बाद में ये बताया कि शाह फैसल के कत्ल से पहले प्रिंस फैसल ने अपनी माँ से एक बार कहा था कि मैं अपने चाचा को मार दूंगा, और कहते हैं कि प्रिंस फैसल की माँ ने यह बात शाह फैसल को बताई थी कि मुझे डर है कि ऐसा ऐसा वो कह रहा था और आपके साथ कुछ हो सकता है। तब शाह फैसल ने पलट के ये कहा था कि अगर अल्लाह की यही मर्ज़ी है तो फिर मुझे कोई नहीं बचा सकता, और इसके बाद उस बात को ख़त्म कर दी, और वही हुआ जो प्रिंस फैसल की माँ ने कहा था। तो शाह फैसल के कत्ल के पीछे जो अलग अलग रीज़न है, लेकिन आज ये सब 75 की बात है, करीब 45 साल हो गए, लेकिन भरे दरबार में अपने ही महल के अंदर अपने ही भतीजे के हाथों उनकी मौत, एक कत्ल, एक राजा का कत्ल, और आज भी सऊदी अरब या बाकी लोगों के पास ये पुख्ता कहने के लिए नहीं है कि उस कत्ल के पीछे असली मकसद क्या था। क्या विदेश न जाने की जो आज़ादी छीन ली गई थी प्रिंस फैसल से, उसका गुस्सा निकालने के लिए कत्ल हुआ? क्या शाह सऊद की बेटी से शादी होनी थी और शाह सऊद का तख्ता पलट कर शाह फैसल राजा बन गया और उनकी बेटी से उस हफ्ते शादी नहीं हो पाई, इस बात की उसको खुंदक थी? शाही फैमिली के लोगों के पैसे काट लिए गए उनका पर मंथ, क्या इस बात का गुस्सा था? एक और चीज़ आई थी फिर बीच में कि प्रिंस फैसल का एक भाई था प्रिंस खालिद। जब सऊदी अरब में टेलीविज़न स्टेशन शुरू करने की बात आई और शाह फैसल ने शुरू किया, 1964 में टीवी स्टेशन की बात शुरू हुई थी, हालांकि दो साल के बाद ये शुरू हुआ। तो उस वक्त टीवी स्टेशन और औरतों की तालीम पढ़ाई को लेकर वहाँ पे बहुत सारे कट्टर लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। उनमें प्रिंस ये जो फैसल था, इसका एक भाई था प्रिंस खालिद, वो एक ऐसे ही विरोध प्रदर्शन में शामिल था शाही परिवार के इस फैसले के ख़िलाफ़, और उसमें पुलिस को मजबूरन गोली चलानी पड़ी थी और उस गोली में प्रिंस फैसल का भाई प्रिंस खालिद मारा गया था। तो एक थ्योरी ये भी आई कि उसको अपने भाई के इस मौत का बदला लेना था, लेकिन फिर सवाल आता है कि वो चौंसठ पैंसठ में बात हुई थी, नौ साल के बाद वो बदला क्यों लेगा अपने भाई की मौत का? लेकिन पॉइंट सारे यही थे, विदेश न जाने की इजाज़त, सर मंथली पॉकेट मनी में कटौती, तीसरा ये कि सऊद की बेटी से शादी न होना, चौथा भाई की मौत का बदला, या फिर पांचवा ये कि अमेरिका और इजराइल के साथ जो रिश्ते थे उस रिश्ते को सुधारने के लिए शाह फैसल को रास्ते से हटना ज़रूरी था और इसके पीछे CIA और मोसाद का एक जॉइंट ऑपरेशन था। ये यही चार पांच रीज़न है, लेकिन 45 साल के बाद आज भी इस सवाल का जवाब नहीं मिला है कि शाह फैसल के कत्ल के पीछे असली मकसद, असली साजिश क्या थी। तो ये थी कहानी सऊदी के सबसे जो मशहूर और सबसे ज़्यादा लोगों में चहेते KING SHAH FAISAL की ज़िंदगी और मौत की कहानी। अब आपसे मुलाकात होगी मंडे को। कल संडे है तो कल आप लोग संडे एंजॉय करें। मंडे रात 9 बजे कहानी लाइव होगी, आपसे बातचीत भी होगी, सवाल जवाब भी लेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.